हेलो एवरीवन, हमने leverage वाला टॉपिक स्टार्ट किया हुआ था। तो leverage का meaning और ऑपरेटिंग leverage क्या होता है वो हम समझ चुके हैं कि अगर फर्म में फिक्स्ड कॉस्ट या फिक्स्ड रिटर्न पे करनी है तो it means क्या है, उसमें leverage है। अगर हमें कोई भी फिक्स्ड कॉस्ट या कोई भी फिक्स्ड अमाउंट पे नहीं करना पड़ता तो it means हमारी जो फर्म है उसमें leverage एग्जिस्ट नहीं करती है। तो ऑपरेटिंग leverage अगर फिक्स कॉस्ट पे करनी पड़े, यानी कि रेंट वगैरह पे करना पड़ता है या इंश्योरेंस की पॉलिसीज़ वगैरह जो हमें पे करनी पड़ती हैं, तो हमारी कौन सी leverage एग्जिस्ट करती है, ऑपरेटिंग leverage. और मोटे तौर पर अगर कहा जाए तो अगर हमें डिवेंचर्स या फिर प्रेफरेंस शेयर्स है उनके लिए हमें क्या है, एक फिक्स्ड अमाउंट पे करना पड़ता है, इंटरेस्ट डिवेंचर पर चार्ज होता है, तो अगर हमें वो पे करना पड़ता है, अगर हम हमने डिबेंचर इशू कर रखे हैं या फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इशू कर रखी है, तो it means हमारी फर्म में क्या है, financial leverage एग्जिस्ट करती है। तो अब हमें इस इसको डीपली समझने की कोशिश करते हैं और इसे किस तरह से निकाला जाता है इसके फॉर्मूले को भी हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। तो financial leverage is primarily concerned with the financial activity which involve raising of funds from source for which a firm has to bear fixed charges. यानी कि वही बात है कि financial leverage की अगर कोई भी एक्टिविटी या कोई भी ऐसा फंड या सोर्स हमने यूज़ किया है जिसका क्या बियर करना पड़ता है, fix charges such as interest expenses. जैसे कि क्या होता है, जो हमने डिबेंचर इशू कर रखे हैं तो उस पर क्या देना पड़ता है, इंटरेस्ट देना पड़ता है, या फिर कोई भी अमाउंट ऐसा ले रखा जिस पर हमें क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, या फिर लोन लोन फीस एटसेट्रा। तो इसका मतलब क्या है, हमारी फर्म में financial leverage है। These source include long term debts. इनमें कौन से सोर्स को इशू किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो सोर्स वर्ड्स है उसमें हम किस किस को इंक्लूड कर सकते हैं, long term debts. Long term debts में कौन से आ जाते हैं, डिबेंचर और bonds and preference share capital. अब समझते हैं कि यहाँ पर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को क्यों कहा गया है और इक्विटी शेयर कैपिटल क्यों क्यों नहीं कहा गया, क्योंकि जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है उसकी एक रेट होती है, जैसे ten percent preference share capital की टेन परसेंट डिविडेंड देना है या फिर एट परसेंट, तो आपको वो डिविडेंड पे करना पड़ता है। बट इक्विटी शेयर कैपिटल में ऐसा कुछ नहीं होता है, तो इसलिए प्रेफरेंस शेयर को इसमें इंक्लूड किया जाता है। उसके बाद है इसकी जो डेफिनेशन है, according to Gitman, financial leverage is the ability of firm to use fixed financial charges to magnify the effect of change in EBIT on firm's earning per shares. तो इनका भी यही कहना कि अगर हमें financial leverage कब एग्जिस्ट करती है, जो एबिलिटी है किसमें, फर्म में जो फिक्स फाइनेंशियल चार्जेस है उसको उसके अगर कोई भी पे करना पड़ता है और उसके इफ़ेक्ट को चेंज किस किसमें इसका जो इफ़ेक्ट होता है वो किसमें चेंज ले आता है, earning before interest and tax में on firm earning per shares. E B I T में से अगर हम क्या लेस करते हैं, कोई भी हमारी leverage है उसको लेस किया जाता है तो हमारे किसमें चेंज होता है, अर्निंग पर शेयर्स में, क्योंकि उससे क्या हमारे प्रॉफिट पर इफेक्ट पड़ेगा और प्रॉफिट पर इफेक्ट पड़ेगा तो अर्निंग पर शेयर पर भी इफेक्ट पड़ता है। तो देखो ये पूछा जाता है कि financial leverage फेवरेबल होती है या इनफेवरेबल, तो हम ये नहीं कह सकते कि financial leverage का फेवरेबल है या इनफेवरेबल है, लेकिन अगर केस दिया हुआ है तो उसके थ्रू हम ये कह सकते हैं कि अगर वही जो हमने ऑपरेटिंग में बताई थी वही यहाँ पर भी अप्लाई होती है कि यदि कॉस्ट ज़्यादा है, कॉस्ट ज़्यादा है और रिटर्न कम है तो अनफेवरेबल या नेगेटिव financial leverage, और कॉस्ट कम है और रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा है तो वो क्या होती है, फेवरेबल या positive financial leverage. It means हमने पैसे कम लगाए हैं और कोई भी बिजनेस हम स्टार्ट करते हैं तो अगर कहीं से बाहर से पैसे ले लेते हैं तो हम ये सोचते हैं कि जो हमें पे करना है कम से कम उतना अमाउंट या उससे ज़्यादा, क्योंकि हम भी, हमें भी क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, तो उससे थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा तो उसका मतलब क्या है, वो leverage फेवरेबल होगी। उसके बाद इसमें एक वर्ड यूज़ किया जाता है, training, trading on equity. Trading on equity, share holder gain where the firm earns a higher rate of interest. देखो जो बात यहाँ पर है वही है इसमें, इसका कहने का मतलब इसमें पूरी बात में क्या कहा गया है एक बार पढ़ लेते हैं। Higher rate of return and pay a lower rate of return to the supplier of long term funds. The difference between the earning from the assets and fixed cost on the use of funds goes to the equity share holders. इसमें यही कहा जाता है कि इक्विटी, trading on equity क्यों कहा गया है, क्योंकि फिक्स्ड अमाउंट कहीं से हम लेके उसके ऊपर जो फिक्स चार्जेस देते हैं वो किस लिए देते हैं, ताकि इक्विटी शेयर होल्डर्स का जो डिविडेंड है, जो प्रॉफिट है वो क्या हो सके, इंक्रीज हो सके। तो उसी को हम क्या कहते हैं, trading on equity कहते हैं। उसके बाद financial leverage is associated with financial risk. और अब यहीं पर बात आके अटक जाती है, क्योंकि वैसे तो ये सोचते हैं सभी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या ले लिया जाए, पैसा ले लिया जाए बाहर से और उसे बिजनेस में यूज़ किया जाए ताकि ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। बट यहाँ पर एक बात अटक जाती है फाइनेंशियल रिस्क की, ठीक है, क्योंकि जहाँ पर भी अनसर्टेनिटी होती है, क्योंकि कंफर्म तो नहीं, हमने अमाउंट लिया और हमने सोचा भी पाँच परसेंट पर ले लिया और दस परसेंट हमें प्रॉफिट मिल जाएगा, it means five percent हमारा क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा, अर्निंग हो जाएगी। बट एक्चुअल में ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी, क्योंकि ये तो हमारी क्या थी, अजम्पशंस थी, तो अजम्पशंस थी तो फाइनेंशियल रिस्क भी आ जाएगा।
और फाइनेंशियल रिस्क की वजह से ही हमें क्या है, leverage इतनी रखनी चाहिए जितनी कि हम उसको बियर कर सकें। Financial risk refer to risk of the firm not being able to cover its fixed financial cost due to variation in earning before interest and tax. EBIT के जो वेरिएशन के चेंज के कारण हमारे जो फाइनेंशियल फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट है उसको भी कवर करने के एबल नहीं है, तो हमारा क्या आ जाता है, financial risk. With the increase in financial charge, the firm is also required to raise the level in earning before interest and tax necessary to meet financial charge. If the firm cannot cover these financial payment, it can be technical forced into liquidation. कई बार तो ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि फर्म इतने ज़्यादा लॉस में चली जाती है क्योंकि उसकी leverage इतनी बढ़ जाती है, वो फिक्स्ड कॉस्ट को इतना बढ़ा लेती है कि उस अमाउंट को वो पे करने में सक्षम नहीं रहती है, तो उसमें क्या आ जाती है, लिक्विडेशन की सिचुएशन आ जाती है। क्यों? क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट को तो हमें पे करना ही पड़ता है। अगर हमें लॉस है तो उस टाइम भी हमें पे करना पड़ेगा, और बार-बार अगर हम उस अमाउंट को पे करते रहेंगे तो हमारा लॉस हर ईयर बढ़ता रहेगा, जिससे किस सिचुएशन में आ सकती है, फर्म लिक्विडेशन की सिचुएशन में आ सकती है। इसीलिए कहा जाता है कि leverage को एक अपने जितनी हम जिस जितनी हम बियर कर सके उतनी ही leverage रखनी चाहिए, और फेवरेबल और अनफेवरेबल leverage या पॉजिटिव या नेगेटिव financial leverage उसकी प्रॉफिट और रेट और रिटर्न को ही देखकर पता चलता है। वैसे हम ये नहीं कह सकते कि leverage हमारी फर्म के लिए पॉजिटिव है या नेगेटिव है। एक फर्म के लिए ज़्यादा leverage पॉजिटिव भी हो सकती है और एक दूसरी फर्म की के लिए ज़्यादा फिक्स्ड कॉस्ट जो बियर नहीं कर पाती उसके लिए वो नेगेटिव भी हो सकती है। अब इसे निकालेंगे कैसे, डिग्री ऑफ financial leverage कैसे निकाली जाती है? तो earning before interest and tax को अगर ईबीटी से डिवाइड कर देते हैं तो हमारी क्या आ जाती है, डिग्री ऑफ financial leverage आ जाती है। और इसे किस तरह से निकालते हैं उसे हम समझाएँगे अब आगे। या फिर परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, अगर दो हमें दिए गए हैं और उनका कंपैरिजन करना है तो वहाँ पर परसेंटेज चेंज इन ईपीएस और परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी का formula लगता है। The value of degree financial leverage must be greater than one. Financial leverage की वैल्यू वन से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि अगर इन दोनों की वैल्यू सेम हो गई तो इसका मतलब क्या है, financial leverage एग्जिस्ट ही नहीं करती है, और दोनों की वैल्यू सेम होगी तब हमारी क्या वैल्यू आएगी, वन आएगी।
If the value of degree financial leverage is 1, then there will be no financial leverage. The higher the proportion of debt capital to the total capital employed by a firm, the higher is the degree of financial leverage. वही बात है कि अगर ज़्यादा डेट यूज़ कर रखी है तो it means क्या है, financial leverage की वैल्यू क्या आएगी, ज़्यादा आएगी। Higher the degree of financial leverage, the greater is the financial risk. ठीक है, अगर financial leverage की डिग्री ज़्यादा है तो it means financial risk भी हमें ज़्यादा ही होगा। अब इसके फॉर्मूले को कैसे अप्लाई करता है, कैसे ई बी I T निकालते हैं, कैसे ई बी टी निकालते हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो इस क्वेश्चंस के थ्रू जो हमारा फर्स्ट formula है E B I T divide by E B T, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले जो हमने सेल्स निकाली थी, ठीक है, मान लो सेल्स दे रखी टेन थाउजेंड, उस पर कुछ वेरिएबल एक्सपेंसेस है उसको लेस कर देंगे। अगर सेल्स में से वेरिएबल एक्सपेंसेस लेस करते हैं तो हमारी क्या आ जाती है, कंट्रीब्यूशन आ जाता है। अब कंट्रीब्यूशन में से क्या लेस करना है, फिक्स्ड एक्सपेंसेस लेस करने हैं। तो अगर कोई भी फिक्स टाइप का एक्सपेंसेस हुआ है, जैसे रेंट है, ठीक है, या इंश्योरेंस, अ, की पॉलिसीज़ के अमाउंट हैं, या फिर सैलरीज वगैरह है जो कि बिल्कुल फिक्स्ड है कि भाई हमें क्या है ये तो पे करनी ही करनी है, तो उन तरह उसको हम क्या करते हैं, लेस कर देते हैं। तो हमारा क्या आ जाता है, earning before interest and tax, क्योंकि अभी तक हमने इंटरेस्ट और टैक्स लेस नहीं किया है। तो एक तो इस अमाउंट को लेना है, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर देते हैं, अगर हमने डिबेंचर्स वगैरह इशू कर रखे हैं तो उन पर जो इंटरेस्ट है, मान लिया वन थाउजेंड है, तो उसको क्या कर देते हैं, लेस कर देते हैं। इसके बाद हमारा क्या आ जाता है, अर्निंग बिफोर टैक्स, क्योंकि अब हमने क्या लेस कर दिया है, इंटरेस्ट लेस कर दिया है। अब हम इसमें से टैक्स मान लो थर्टी परसेंट की रेट दे रखी है, तो थ्री थाउजेंड का थर्टी परसेंट कितना हो गया, नौ सौ रुपये हो गया। तो हमारा जो ट्वेंटी वन हंड्रेड अमाउंट आया वो क्या आ गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, क्योंकि अब हमने टैक्स भी लेस कर दिया है और इंटरेस्ट भी लेस कर दिया है। तो जो हमारा फर्स्ट formula है उसमें हम किसको लेते हैं, earning before interest and tax और अर्निंग, अर्निंग बिफोर टैक्स को, थ्री थाउजेंड्स को। तो इस और इस अमाउंट्स को यूज़ करके यहाँ पर इनकी वैल्यू पुट करके हम डिग्री ऑफ financial leverage निकाल लेते हैं। ये रही एक की बात, लेकिन अगर कंपैरिजन में टू टाइप्स का डाटा निकाल के अगर हमने फिर डिग्री ऑफ financial leverage निकालनी है तो तब भी हम निकाल सकते हैं। तब हमें क्या देखना पड़ेगा, परसेंटेज चेंज इन ईपीएस। तो परसेंटेज चेंज इन ईपीएस हमारी कहाँ से निकलेगी, टैक्स को लेस करने के बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ जाएगा। इसे हम शेयर होल्डर्स के नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स से डिवाइड करेंगे तो हमारी क्या आ जाएगी, ईपीएस आ जाएगी। ठीक है, फिर उस ईपीएस और जो दूसरे डाटा दिया हुआ है उस ईपीएस में कितना परसेंटेज मान लो यहाँ पे दे दिया कि टेन परसेंट अगर सेल्स इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, टेन परसेंट अगर हम सेल इंक्रीज करते हैं, इट मीन्स टेन थाउजेंड्स का टेन परसेंट वन थाउजेंड, तो हमारी सेल्स कितनी हो जाएगी, इलेवन थाउजेंड्स की। तो टेन परसेंट हमारा वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल एक्सपेंसेस भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो हमारा वेरिएबल एक्सपेंसेस कितना होगा, फोर्टी फोर थाउजेंड हंड्रेड, तो हमारा कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड। अब जो हमारे फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं वो तो हमारे इतने ही रहेंगे। अब इसमें से इंटरेस्ट लेस कर देते हैं, जो इंटरेस्ट हैं वो भी हमारे फिक्स्ड हैं। जो अर्निंग बिफोर जो टैक्स है वो थर्टी परसेंट है, तो कितना आएगा थर्टी परसेंट, सॉरी जीरो, ये हमारे टैक्स का अमाउंट आ गया। तो इसमें से लेस करने के बाद हमारा आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ट्वेंटी हंड्रेड, यानी कि टेन परसेंट सेल्स में चेंज करने पर अर्निंग में हमारा कितना परसेंट चेंज हुआ है, इसके बेस पर हम यहाँ पर क्या करेंगे, आंसर्स निकालेंगे कि ई बी I T में कितने परसेंट चेंज आया है और उसे डिवाइड कर देंगे ई पी एस में जो नंबर ऑफ शेयर होल्डर दे रखे हैं उससे जो आंसर आएगा यहाँ पर उसकी वैल्यू पुट करके हम डिग्री ऑफ financial leverage निकाल लेंगे। दोनों का ही आंसर्स क्या आएगा, सेम आएगा। किसी भी फॉर्मूले को हम यूज़ करके डिग्री ऑफ financial leverage निकाल सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि ऑपरेटिंग leverage क्या होती है, financial leverage क्या होती है। अब हमारा रहता है सिर्फ इसका एक पार्ट्स कंबाइंड leverage का, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। उसके बाद एक एग्जाम्पल के थ्रू इन तीनों को बहुत ही अच्छी तरह, जैसे अब, अब तो हमने एक एक को डीपली एक्सप्लेन किया, फिर हम फार्मूले के यूज से उन तीनों को ही क्वेश्चंस को सोल्व करने की कोशिश करेंगे। और ये चारों की चारों वीडियो अगर आप देखोगे तो आपको leverage में कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। So thank you for watching this video. और कहीं पर भी अगर आपको कोई कमी लगती है तो आप कमेंट सेशन में हमें ज़रूर बताइएगा। आपके जो कमेंट्स हैं वो हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करते हैं और आगे जो हम वीडियो बनाएंगे उन पर उनको अप्लाई करेंगे ताकि आपको और अच्छी तरह से हम समझा, समझा सकें। So thank you for watching this video and please please share and subscribe my channels. Thank you.